Hello everyone, welcome back to my channel. मैं Madhubala स्वामी मेरे व्लॉग में आपका स्वागत करती हूँ। और सभी को, सभी वाईटी जो फैमिली है, सभी को हैप्पी न्यू ईयर। भगवान आपकी सभी मनोकामनाएं जो है पूरी करे, आप दिन दुगनी रात चौगनी जो है तरक्की करो। और यहाँ सुबह का टाइम है, बहुत सारे काम मेरे हो चुके हैं। और यहाँ बड़ा सा जो कढ़ाई है मेरे पास लोहे की, उसको मांज के मैंने गैस पे चढ़ा दिया है और उसमें डाला है खूब सारा घी। बस चारों तरफ इसको फैला रही हूँ। और अब इसमें डालूंगी मैं दूध। आप इस जगह गाजर भी डाल सकते हो पहले। और मैं बता दूं गाइज़, यहाँ बना रहे हैं हम गाजर का हलवा। और गाजर का हलवा कई तरीके से बनता है। आप इसको कुकर में भी बना सकते हो, माइक्रोवेव में, और बिना घिसे भी आप गाजर को जो है गाजर का हलवा बना सकते हो इजी वे में। मेरे इसी चैनल पे मैंने अपलोड कर रखा है, आप विजिट कीजिएगा कई तरह से गाजर का हलवा बनाने की रेसिपी। और ये मैंने ओटाया हुआ दूध डाला है। ओटाया हुआ दूध यानी गाढ़ा दूध गाइस, जैसे एक किलो दूध होता है वो आधा किलो ना हो जाए तब तक उसको ओटाना है, और वो ओट जाता है तो उसको ओटाया हुआ दूध बोलते हैं। यहाँ मैंने आठ नौ किलो गाजर ली है, उनको सभी को छील लिया है, फिर धो के और उसको कद्दूकस करके और अब इस दूध में डाल रही हूँ। आप इस जगह घी में गाजर लेके और उसको पहले अच्छे से चला लीजिए, घी में इसकी सिकाई कर लीजिए और फिर दूध डालिए, क्योंकि गाजर का हलवा कई तरीके से बनता है। बस फिर मैंने चढ़ा दिया था, दो कढ़ाई में चढ़ाया है। और उसके बाद में ये सुबह के खाने की तैयारी कर रही हूँ मैं। तो सरसों के तेल में राई ज़ीरा डाल के टमाटर में बेसिक मसाले, हल्दी मिर्ची नमक धनिया पाउडर डाल दिया मैंने। और गाजर डाली है, जो बची हुई गाजर थी जो घिसने में नहीं आ रही थी, पतली पतले टुकड़े, उनको छील के काट लिया। और मटर और एक आलू मैंने इसमें मैश करके डाल दिया, क्योंकि दो कुकर में मैंने आलू उबाले हैं, करीबन दस किलो आलू उबाले हैं अभी मैंने। हाँ, दरी दस किलो तो नहीं होंगे, मैंने मंगाए थे सात किलो आलू और ये थोड़े बहुत मेरे पास रखे थे और वो मैंने मिलाए हैं, तो करीबन आठ किलो आलू तो उबाले हैं दो तीन बार में। और बस यहाँ दो कढ़ाई में मैंने जो है हलवा चढ़ाया है, तो उसी में मैंने पाव भर किशमिश डालूंगी मैं, तो आधी आधी अभी डाल दी। किशमिश के पीछे के डंडे तोड़ के धो के फिर मैंने डाला है। और अब इसमें डाल रही हूँ मैं जो है जो ताज़ा मलाई होती है वो डाल रही हूँ। पुरानी मलाई का उपयोग मत करिएगा गाइस, पुरानी मलाई में से स्मेल आती है, फिर आपके हलवे में स्मेल आएगी। और मलाई डाल दी मैंने और जो है किशमिश भी डाल दी और अभी ही आप ड्राई फ्रूट्स भी डाल सकते हो। मैंने बादाम गला रखे हैं, रात को ही मैंने पानी में गला दिए थे गुनगुने पानी में तो वो जल अच्छे से कट जाते हैं गाइस। आप आसानी से बादाम कैसे काट सकते हो तो ये एक आसान तरीका है। रात को बादाम जो है आप गला दीजिए गुनगुने पानी में और सुबह आप उनको काट लीजिए। नहीं तो आप कद्दूकस भी कर सकते हो, जो चिप्स बनाने की मशीन होती है उसमें भी आप बादाम कर सकते हो। और बस फिर ये छोटी वाली कढ़ाई में दूध कम पड़ रहा था तो इधर से लेके बड़ी कढ़ाई में से मैं इसमें डाल रही हूँ। बड़ी कढ़ाई में मान नहीं रहा था दूध तो फिर मैंने इसमें चढ़ा दिया। इधर मेरी सब्ज़ी भी हो रही है, आलू मैंने उबाल ही लिए हैं जैसा कि मैंने बताया है। बस आलू छील लूँगी। दूध मैंने चढ़ा दिया है गर्म होने के लिए और एक गैस पे पानी भी गर्म हो रहा है क्योंकि अभी जो है ठंडा पानी नहीं पीते हैं, अभी गुनगुना पानी पीते हैं, सर्दी चल रही है। तो बस चारों गैस मेरी यूज़ आ रही है, एक पे पानी, दो पे हलवा, एक पे दूध हो रहा है। और सुबह के जितने भी काम होते हैं वो सारे मेरे हो गए हैं। अब आप सोच रहे होगे ये इतना सारा हलवा क्यों बना रही है, तो चलिए बने रहिए मेरे साथ आगे आगे। यहाँ ये सब्जी मेरी बन गई है, बस अब स्वामी जी की मुझे पूड़ी या रोटी बनानी है तो उनका टिफ़िन पैक कर दूँ। और बस मिर्ची और ये चीज़ प्याज वगैरह इनका पेस्ट करना है मुझे। और इधर विमला लगा रही है आटा पूड़ी का। बस फिर मैंने टमाटर का पेस्ट और लहसुन, मिर्ची और प्याज का पेस्ट कर लिया था अलग अलग। और बादाम भी मैंने ही काट लिए थे, विमला ने लगाया था आटा और गाजर घिसवाने में भी विमला ने मेरी मदद करी थी क्योंकि मेरे कंधे में प्रॉब्लम है और आटा भी मुझसे इतना टाइट लगता नहीं है, आटा तो लगा लेती हूँ मैं। और बस ये देखिए ये सूख गया है हमारा गाजर का हलवा। और इधर मैंने ये पेस्ट बना के रख ली है टमाटर के, लहसुन के, और थोड़े से टमाटर काट के डालूँगी। आलू मैश कर लिए थोड़े थोड़े से बड़े बड़े टुकड़ों में भी रख लिए। और मटर मैंने बॉयल करके और चलनी पे निकाल ली, थोड़ा सा एक उबाल लिया है मटर का। और बस उसके बाद में विमला अब लोए बना रही है, ये देखिए। और मैं अब हलवे में चीनी डालूँगी, चीनी स्वाद अनुसार डालिएगा गाइस। ऊपर से आप घी भी इसमें डाल सकते हो। और ड्राई फ्रूट्स भी मैंने जो है ऐड कर दिए हैं, शायद वो क्लिप इधर उधर हो गई है और वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो रहा था गाइस, तो मैंने क्या करा आ, उसको फास्ट कर दिया। और बस हलवा जो है सूख गया था हमारा, तो मैंने वो छोटी वाली कढ़ाई को खाली कर लिया है क्योंकि अब जो मैं दो गैस पे तेल चढ़ाऊंगी क्योंकि पूड़ी एक कढ़ाई में निकलना पार नहीं पड़ेगा, दो कढ़ाई में मुझे चढ़ाना पड़ेगा। तो गैस को थोड़ा टेढ़ा कर लिया मैंने। विमला को नीचे बिठाऊंगी, पटिया लेके बैठ जाएगी, वो पूड़ी बेलेगी, मशीन से भी बेल लेंगे हम, हाथ से भी कर लेंगे और मशीन से भी कर लेंगे पूड़ी। और मैं इधर दोनों गैस पे तलती जाऊंगी और साथ में मैं लोए भी बनाती जाऊंगी, क्योंकि ये आटा दो दो तीन बार हमें लगाना है। और फिर दबा दबा के हम बड़े भगोने में और बड़े से डिब्बे में पेपर लगा के और सारी पूड़ियों को दबा दबा के रख देंगे, ताकि जब खाने का जब खाने बैठे तो ये गरम गरम रहे, इस वजह से। और बस मैंने फिर कढ़ाई चढ़ा दी और अब तेल डाल रही हूँ मैं, रिफाइंड तेल पूड़ी तलने के लिए। आप मूंगफली का, तिल्ली का तेल किसी का भी यूज़ कर सकते हो। और बस अब जो है विमला को अब नीचे बोल रही हूँ, नीचे जो है पट्टी लिया वहाँ पर बैठ जा। विमला तेल डाल रही है, लोहे बना रही है थोड़े बहुत, तो इसने पूड़ी जो है अब बेल दी थी तो वही वो निकाल रही है। और फिर ये देखिए पूड़ी हमारी बन गई। अब मैं सबसे पहले टिफ़िन पैक करने लग गई, क्योंकि सुबह का खाना और बच्चों का भी मैंने पूड़ी बना दी है तो वो भी खाएंगे। इधर विमला पूड़ियाँ निकाल रही है और सब्जी लास्ट में छोंकूंगी। और ये पूड़ियाँ बस अब मैं टिफ़िन पैक कर रही हूँ। टिफ़िन पैक करते ही मैं विमला को जो है नीचे ही बिठा दूँगी, ताकि वो आसानी से नीचे बैठ के, नहीं तो उसके पैरों में फिर दर्द हो जाएगा, बैठ के पूड़ियाँ बना लेगी। बस टिफ़िन हो गया मेरा पैक। और इधर विमला जितने थोड़ी बहुत पूड़ियाँ तल रही है। और जैसा कि आप सभी जानते हो, विमला को मैं अपनी बेटी मानती हूँ, बहुत ही अच्छी गुड गर्ल लड़की है। और भगवान ने मुझे जो है बेटी नहीं दी, लेकिन इस रूप में एक बेटी दे दी। और ये देखिए यहाँ मेरी मटर भी हो गई। सॉरी मैं उस टाइम बोल रही थी कि मटर मैंने निकाल दी चलनी पे, वो, वो मटर की क्लिप ये वापस से जुड़ गई है। और इधर देखिए ये आलू भी मैं फोड़ रही हूँ, तो ये थोड़ी क्लिप आगे पीछे हो गई है गाइज, इसके लिए I really very sorry. अभी क्या है, मुझे इतना एडिटिंग करना आता नहीं है, तो वो क्लिप पहले जुड़ गई, ये क्लिप बाद में हो गई। <laughs> तो हो जाता है कभी-कभी मेरे से इस ऐसा। और देखिए अब चलनी पे निकाल रही हूँ मैं, और बस अब सब्जी छोकूंगी। तो इस वाले ब्लॉग में ज़्यादा कुछ इतना खास नहीं है, और बस केवल गाजर का हलवा बनाया है और मटर आलू की सब्जी कैसे बनाऊंगी वो आप देखिएगा। और ये देखिए यहाँ पर सारी तैयारियाँ मेरी हो गई है। और आज जैसा कि मैं बता रही हूँ गाइज़ कि आगे आगे देखते रहिए, आपकी अगर मैं क्लिप इसमें जोड़ूंगी तो आपको देखने को मिल जाएगा कि ये खाना इतना सारा किसके लिए बन रहा है। नहीं तो मैं सेकंड पार्ट दूसरा भी आज ही डालूंगी, क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो जाता है, लंबा वीडियो कोई देखता नहीं है, बोरिंग हो जाता है, इसलिए मैं छोटे-छोटे पार्ट्स में डिवाइड करके वीडियो डालूंगी। यहाँ मैंने हरे धनिया पत्ती खूब सारी डाल दी है, क्योंकि मटर आलू की सब्जी में हरी हरे धनिया पत्ती बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है, तो खूब सारी मैंने काट ली है। तो ये सारी तैयारियां मेरी चल रही है। सुबह का नाश्ता, बिस्किट, चाय और टोस्ट वगैरह बच्चों के, मेरे स्वामी जी ने लड्डू खा लिया था और वो शॉप पर चले गए थे। तो सारा काम मेरा ऑलमोस्ट जो है ख़त्म हो चुका था, उसके बाद में ये काम स्टार्ट करा था। इसमें सुबह से लेके शाम हो गई थी हमें करते करते, बस बीच में टिफ़िन दे दिया मैंने और सब कुछ हो गया और उसके बाद में अब विमला कर रही है थोड़ी देर रेस्ट। इतनी देर में मैं जो है यहाँ पर अपने लिए चाय बना रही हूँ और विमला से मैंने कल ही जो है पत्तल धोने वगैरह जो भी ज़रूरत के सामान थे वो सब मैंने शाम को ही मंगा लिए थे। तो इतनी जो है अब उसको भागदौड़ नहीं करनी पड़ेगी। और बस ये देखिए यहाँ पर बस अदरक कूट रही हूँ मैं, अब चाय बना रही हूँ। दोनों गैस पे हलवा हो रहा है और इधर सब्जी की तैयारी मेरी पूरी हो गई है। पूड़ी आपने देख ही ली कि मेरी थोड़ी बहुत बन गई है। टिफ़िन मैंने भेज दिया है, बच्चों की पूड़ी बन गई है। बस अब हमें जो है, जो गेस्ट मेरे यहाँ पर आएँगे उनके लिए पूड़ियाँ बनानी है। अगला वाला व्लॉग मेरा देखना मत भूलिएगा कि हमारे यहाँ पर कौन गेस्ट आए थे और किनको जो है मैंने खाना बनाया था, किन के लिए इतनी तैयारी करी थी दिन भर लग के। और गाइस जैसा कि आप सब जानते हो, दस वर्षों से मेरी यहाँ पर सभी क्लासेस बिल्कुल निःशुल्क चल रही है। प्लीज़ गाइस सपोर्ट कीजिए ताकि जो है मैं गरीब बच्चों की इसी तरीके से हेल्प कर सकूँ। यहाँ विमला गाजर का हलवा भर रही है और इधर मैं सब्जी छोक रही हूँ। तो दालचीनी, तेज़पत्ता, बड़ी इलायची और ये सब मैंने डाल दिए हैं राई जीरा सरसों के तेल में। और अब मैंने डाल दिया है लहसुन, हरी मिर्ची और प्याज का पेस्ट और उसके बाद में मैंने कटे हुए टमाटर डाल दिए हैं और फिर टमाटर का पेस्ट भी डाल दिया है क्योंकि कटे हुए टमाटर भी अच्छे लगते हैं इसमें। उसके बाद में मैंने लहसुन और लाल मिर्ची की चटनी थी वो डाल दी है और अब हम मैं हल्दी मिर्ची, नमक, धनिया पाउडर डाल रही हूँ। और साबुत खड़ा धनिया मैंने मसाला जो पेस्ट बनाया था तब भी उसमें डाल दिया था तो वो पिस गया था। यहाँ मैंने डाल दिए हैं खूब सारे हरे धने, धनिए के पत्ते, आप चाहो तो लास्ट में डाल सकते हो, बट मैं इस स्टेज पे भी डालती हूँ और लास्ट में भी डालती हूँ क्योंकि उसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है फिर। और खड़े मसाले मैंने सारे डाल ही दिए हैं। देखिए कितना अच्छी हमारी ग्रेवी बन के तैयार हो गई है। अब बस इसमें आलू मिलाएंगे जो मैश करे हुए हैं और मटर मिलाएंगे और बस इनको अच्छे से मिला लेंगे। और ये जो है आपने देखा ना, जो होटल में जैसा बनता है, शादी पार्टियों में खाना बनता है वैसा खाना बन रहा है आज, हलवा और मटर आलू की सब्जी। देखते ही आपके मुंह में पानी आ गया होगा ना गाइस। और बस ये देखिए कितना अच्छा यम्मी यम्मी कलर आया है। अब मैं जो गुनगुना पानी था वो इसके अंदर मिला रही हूँ गाइस। ठंडा पानी बिल्कुल मत मिलाइएगा, नहीं तो आपकी सब्जी के टेस्ट में फ़र्क आ जाएगा। और यहाँ गुनगुना पानी मैं मिला रही हूँ, ये देखिए।
और मैंने लौंग और काली मिर्ची भी डाली थी साबुत, जब मैंने मसाला, खड़ा मसाला डाला था। और अब मैं डाल रही हूँ गरम मसाला। तो यहाँ करीबन पाँच छः टेबल स्पून मैंने गरम मसाला डाला है। अब हरे धनिया पत्ती डाल दी है और लास्ट में डाल दूँगी नमक और बस। अब इसको अच्छे से सिम गैस पे मैं पकने दूँगी। तो ये देखिए हमारी शादियों वाली सब्ज़ी बन के तैयार हो गई, शादी पार्टी वाली। और बस यहाँ पर विमला नमकीन खोल रही है, गाजर का हलवा इसने भर ही लिया। और ये सब यहाँ हॉल में सामान पड़ा है, ये सब जो है छत पे ले जाने का है। यहाँ नमकीन। तो आज का मेन्यू हमारा यही है, लंच और डिनर समझ लीजिए आप चाहे। तो जो है मटर आलू की मज़े वाली सब्ज़ी, ये नमक डाल दिया मैंने गाइस, बस हिला देंगे। कितना अच्छा कलर आया देखिए। मटर आलू की सब्ज़ी, गाजर का हलवा, नमकीन और पूड़ी। तो बस आज का मेन्यू हमारा यही है। मेरा अगला वाला व्लॉग देखना मत भूलिएगा कि जो है हमारे घर पे कौन मेहमान आए थे और कौन गेस्ट आए थे जिसके लिए मैंने इतना सारा खाना बनाया है। बड़ा भगोना और सबसे बड़ी जो कढ़ाई होती है जो शादियों में काम में ली जाती है, उसमें मैंने हलवा बनाया है। इतनी ज़्यादा क्वांटिटी में मैंने किसके लिए बनाया है, तो आप जो है बने रहिए मेरे साथ। यहाँ भगवान के भोग लगा रही हूँ मैं, तो ये थाली मैंने निकाल दी है। हम दयाल महाराज जी को चढ़ाते हैं, भगवान जी के भोग लगाते हैं, तो दयाल महाराज की जय। और बस चढ़ा दिया। फिर उसके बाद में मैं तैयार हो गई हूँ, क्यों खाना हमारा पूरा बन गया। पूड़ियाँ बना ली हमने, सारी तल ली थी। और ये देखिए यहाँ पर अब विमला, ये मैं वीडियो बना रही हूँ, विमला सारा जो है बिछा रही है बैठने का, और पूरी छत पे जो है फिर बिछा लिया था हमने। और यहाँ पर ये देखिए, ये पापा जी का रूम है, इसमें मैं कैमरा फिट कर रही हूँ। तो चलिए गाइस, और बाद में जाने का व्यू है, खाना खिलाने के बाद में देखिए छत की क्या दशा हो रही है। तो चलिए मिलेंगे अगले ब्लॉग। तो चलिए गाइज मिलेंगे अगले ब्लॉग में, तब तक के लिए bye bye. Like subscribe share support कीजिएगा, बेल आइकन का बटन जरूर प्रेस कीजिएगा ताकि लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। थैंक यू फॉर वॉचिंग और हैप्पी न्यू ईयर सभी को, सभी को हैप्पी न्यू ईयर, बहुत बहुत बधाई।